माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, आज है चैत नवरात्रि का तीसरा दिन। नवरात्रि के तीसरे दिन मां चंद्रघंटा की पूजा होती है। मां चंद्रघंटा अपने भक्तों के भय और संकट को दूर करने वाली है। जो भक्त उनकी सच्चे मन से आराधना करता है, उनकी समस्त प्रकार की मुरादें पूरी होती है। तो आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि आप भी नवरात्र के तीसरे दिन मां चंद्रघंटा की पूजा कर रहे हैं तो पूजा के उपरांत व्रत की कथा अवश्य सुने, क्योंकि कोई भी पूजा बिना व्रत कथा के अधूरी मानी जाती है। उसका पूर्ण फल तभी प्राप्त होता है जब आप व्रत की कथा का श्रवण करेंगे और माँ की आरती करेंगे। तो चलिए सुनते हैं माँ चंद्रघंटा की व्रत की कथा क्या है। माँ चंद्रघंटा का वाहन सिंह है। उनकी दस भुजाएं और हाथों में शस्त्र, कमल, पुष्प और कमंडल है और वे शेर पर सवार हैं। माता का यह स्वरूप सूर्यदेव के समान तेज है। धार्मिक मान्यता है कि जो कोई भक्त माता रानी के इस रूप की सच्चे मन से पूजा करता है, उस व्यक्ति के अंदर वीरता, साहस, शौर्य और पराक्रम का भाव जागृत हो जाता है। आज के दिन पूजा में मां चंद्रघंटा को दूध या दूध से बनी किसी भी मिठाई का भोग अवश्य लगाना चाहिए। पूजा के दौरान ॐ देवी चन्द्रघण्टायै नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। कथा क्या है तो पौराणिक कथा के अनुसार महिषासुर ने देवताओं पर विजय प्राप्त कर इंद्रदेव के सिंहासन पर कब्जा कर लिया। उसके आतंक से समस्त देवतागण परेशान हो गए और इस समस्या से निकलने का उपाय जानने के लिए ब्रह्मा, विष्णु और महेश तीनों देवताओं के समक्ष जा पहुंचे। यह सुनकर त्रिदेव क्रोधित हो गए और तीनों के मुख से ऊर्जा उत्पन्न हुई। तीनों देवों के शरीर से निकली ऊर्जा भी उस ऊर्जा से जाकर मिल गई। तभी वहां एक देवी का अवतरण हुआ। भगवान शंकर ने देवी को त्रिशूल और भगवान विष्णु ने चक्र प्रदान किया। इसी प्रकार अन्य देवी देवताओं ने भी माता के हाथों में अस्त्र शस्त्र दिए। इंद्र ने माता को एक घंटा दिया और सूर्यदेव ने अपना तेज और तलवार। देवी अब महिषासुर से युद्ध के लिए पूरी तरह से तैयार थी। माँ ने एक ही झटके में दानवों का संहार कर दिया। इस युद्ध में माँ ने महिषासुर का वध कर देवताओं को उसके आतंक से मुक्त करवाया था। तो दोस्तों, आज नवरात्र के तीसरे दिन माँ दुर्गा के चंद्रघंटा स्वरूप की पूजा अवश्य करें और संभव हो तो आज के दिन भक्तों को भूरे रंग के कपड़े पहनकर माँ की पूजा अर्चना करनी चाहिए। आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.